दोस्तों नमस्कार और प्यारे विद्यार्थियों, myself B L Chaudhary, senior botany faculty CLC Sikar. Covid nineteen के इस संकट काल, वैश्विक महामारी के संकट काल में भी CLC आपके साथ है। इसी कड़ी में CLC ने जो प्रीवियस ईयर्स NEET के जो क्वेश्चंस का Solution आप यूट्यूब के माध्यम से, फेसबुक माध्यम से आपको उपलब्ध करवाया और उसमें Solution के साथ साथ लॉजिक्स एनसीईआरटी को क्लियर किया। तो अपन जो Ecology फर्स्ट के दो चैप्टर कर चुके थे 41 क्वेश्चन तक, अब अपन 42 क्वेश्चन से Ecology second and Biodiversity Conservation, जैव विविधता इसका संरक्षण और Environmental Issues, पर्यावरणीय मुद्दे जो पोल्यूशन से रिलेटेड है वो अपन करेंगे। क्लियर? और आप बहुत अच्छे से इसको पढ़ें, बहुत समझे लाइनों को और लॉजिक्स को आप देखें। तो स्टूडेंट्स अपन स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 42 से, Biodiversity एंड Conservation से, फिर आपका Environmental Issues से जो 13 से 19 तक के क्वेश्चन हैं। तो क्वेश्चन नंबर 42, तो first of all question number 42 आपके सामने है। तो बेटा देखो, which one of the following is not used for ex situ plant conservation, निम्नलिखित में से कौन सा एक्स सिटू पादप संरक्षण प्रयुक्त नहीं होता है? आप जानते हो बेटा कि Biodiversity Conservation के लिए जो दो टेक्निक है, इन सिटू और एक्स सिटू। इन सिटू टेक्निक होती है कि किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म को इन सिटू कंजर्वेशन में आपका क्या होता है बेटा, किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म को उसके नेचुरल हैबिट में ही, उसके नेटिव, उसके नेचुरल हैबिटेट में ही उसको कंजर्व किया जाए, उसको संरक्षण प्रदान किया जाए। और एक्स सिटू का मीन होता है कि जब कोई एंडेंजर्ड हो, संकटग्रस्त जाति हो, तो आप जानते हो कि थ्रेटन्ड, खतराग्रस्त, तो आप जानते हो कि उसको उसके नेचुरल हैबिटेट से, प्राकृतिक आवास से लेकर हटाकर मानव की देखभाल में, ह्यूमन केयर में उसको रखा जाए <clears throat> तो एक्स सिटू होता है। जनरली कंजर्वेशन की अच्छी टेक्निक कौन सी? इन सिटू। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल दूं कि एक टाइगर एक फॉरेस्ट में रहता है। अब उस टाइगर को प्रोटेक्शन देने के लिए, उस टाइगर को सुरक्षा देने के लिए उस पूरे फॉरेस्ट को ही प्रोटेक्टेड कर दिया। क्लियर? तो वो टेक्निक क्या है? इन सिटू है। इसमें अब टाइगर का तो हो ही गया प्रोटेक्शन, साथ में अदर स्पीसीज का भी प्रोटेक्शन होगा, तो वो एक अच्छी बात है Biodiversity के लिए। क्लियर? अब इंडिया में इन सिटू की जो टेक्निक्स हैं वो क्या-क्या हैं? जैसे इंडिया में स्पेसिफिक एरिया और पूरे वर्ल्ड में भी जो स्पेसिफिक एरिया चिन्हित किए hot spot region, hot spot concept Norman Meyer ने दिया। अर्थ के ऐसे प्लेस जहाँ की Biodiversity बहुत ही हाई होती है और साथ साथ में वहां पर स्थानिक जाति यानी एंडेमिक स्पीसीज का परसेंटेज हाई होता है और एंडेंजर्ड की डिग्री भी वहां पर हाई होती है और वो एसिलरेटेड हैबिटेट लॉस एरिया है, तो उनको आप कहते हो हॉट स्पॉट। नॉर्मन मेयर ने कहा था कि टू पूरे हॉट स्पॉट इस अर्थ के 1.4 एंड ऑलमोस्ट ज़्यादा 2% एरिया तक वो कवर करते हैं, लेकिन 1/3 जो स्पीसीज लॉस है, Biodiversity लॉस है, वो रुक जाएगा अगर इनको अपन प्रोटेक्शन प्रदान कर दें तो। क्लियर? तो आप समझ पा रहे हैं बेटा कि इसके अलावा आप समझ रहे कि जो भी आपने बायोस्फीयर रिजर्व की बात की, बायोस्फीयर रिजर्व, बायोस्फीयर रिजर्व है, आपने बात की नेशनल पार्क की, नेशनल पार्क, नेशनल पार्क की बात आपने की, आपने वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज की बात की, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज की आपने बात की, तो वो सारे टेक्निक क्या है, इंस्टीट्यूट। और सेक्रेड ग्रूव्स जो पवित्र उपवन है वो भी क्या है, इंस्टीट्यूट है। लेकिन जो आप समझ सकते हो कि जो बॉटनिकल गार्डन है, अब बॉटनिकल गार्डन में प्लांट स्पीसीज को लिविंग कंडीशन में रखा जाता है, तो बॉटनिकल जो गार्डन है, जूलॉजिकल पार्क है, जूलॉजिकल पार्क या सफारी पार्क जो है, या जो क्रायो प्रिजर्वेशन टेक्निक है वो सारी किसमें आती है, cryo preservation minus one ninety six liquid nitrogen में, ये सारी टेक्निक्स आती है आपकी एक्स सिटू के अंदर। क्लियर? तो अब यहां से आपसे पूछा है कि which one of the following is not used for ex situ, इनमें से कौन सा एक्स सिटू नहीं है। क्लियर? तो यहाँ शिफ्टिंग कल्टीवेशन से तो मीन ही नहीं है, बॉटनिकल गार्डन एक्स सिटू है, फील्ड जीन बैंक भी एक्स सिटू है, सीड बैंक आप एक्स सिटू है, तो it mean यहाँ पर आंसर क्या होगा, फर्स्ट। खैर वो शिफ्टिंग कल्टीवेशन का ऐसे मीन नहीं है, लेकिन अकॉर्डिंग दिस क्वेश्चन आंसर क्या होगा, फर्स्ट। क्लियर? तो ये आपका क्वेश्चन था। Then next question number 43। तो क्वेश्चन नंबर जो 43 है कि which of the following represent maximum number of species among global biodiversity, वैश्विक जैव विविधता में किसकी जातियों की अधिकतम संख्या है। तो इन ऑप्शंस में से भाई आप जानते हो एनिमल्स में तो सबसे ज्यादा Biodiversity इंसेक्ट की है। टोटल एनिमल का 70-80% आपके आर्थ्रोपोडा और 70% आप इंसेक्ट हैं। हर 10 जंतुओं में 7 आपके क्या है, इंसेक्ट है, 7 इंसेक्ट है। क्लियर? और अगर आप बात करते हो प्लांट्स में, तो यहाँ अपन बात करें कि फंजाई को प्लांटी में ही इंक्लूड किया गया है क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग। तो आ, सभी प्लांट में फंजाई की और हायर प्लांट की बात करते हैं एंजियोस्पर्म। क्लियर? तो यहाँ देखो आपके प्लांट के टाइप दिए गए हैं कि भाई फंजाई, तो पाई चार्ट आप देखते हो एनसीईआरटी के अंदर, तो प्लांट्स में सबसे ज्यादा Biodiversity किसकी है, फंजाई की है। फिर आप कहते हो मोसेस फर्न तो बहुत कम है, एल्गी कमी है, लाइकेंस तो बहुत न के बराबर लाइकेन फर्न। क्लियर? तो according this question answer will be first. Clear? Next question number 44, an example of ex situ conservation is, बाह्य स्थानीय संरक्षण का एक उदाहरण कौन सा वो पूछ लिया गया। क्लियर? तो आप समझ रहे हैं कि यहाँ पर नेशनल पार्क तो इंस्टीट्यूट है, नेशनल पार्क तो क्या भाई राष्ट्रीय उद्यान इंस्टीट्यूट है। यहाँ आप समझ सकते हो कि सीड बैंक, तो सीड बैंक यहाँ पर क्या है, एक्स सिटू है, सीड बैंक या पोलन बैंक जो भी होता है। यहाँ पर वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज वन्य प्राणी अभ्यारण्य इंस्टीट्यूट है। क्लियर? और सेक्रेड ग्रूव्स मैंने आपको बताया था पवित्र उपवन भी क्या है, इंस्टीट्यूट है। तो according this question answer will be second. Clear? Next question number 45, A species facing extremely high risk of extinction in the immediate future is called, कि एक जाति जो निकट भविष्य में विलोपन के उच्च जोखिम की चरमता का सामना कर रही है, क्या कहा जाएगा? भाई अगर आपने ध्यान नहीं तो निकट भविष्य में वो विलुप्त हो जाएगी, एक्सटिंक्ट हो जाएगी, तो आप उसको क्या कहते हैं कि वल्नरेबल, सुभेद नहीं कहेंगे, एंडेमिक स्थानिक तो कोई विशेष स्थान पर पाए जाने नहीं कहेंगे, और क्रिटिकल एंडेंजर्ड तो 100% उसको क्रांतिक संकट संकटग्रस्त जाति कहेंगे, critical endangered. According this question answer will be third, clear. और फोर्थ नहीं होगा तो 45 में आंसर क्या होगा, थर्ड आपका होगा, क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 46, तो स्टूडेंट आप ध्यान दें कि the organisation which publish red list of species, कौन सा संगठन जातियों की रेड सूची, तो बहुत अच्छा आपको एनसीईआरटी में दे रखा है कि जो सबसे बड़ी संरक्षण संस्था है, है ना, जो सबसे अपना लार्जेस्ट अथॉरिटी है IUCN, International Union of Conservation for Nature and Natural Resources, clear. तो आप समझ पा रहे हैं कि जो आईयूसीएन प्रतिवर्ष अपनी एक रेड डाटा लिस्ट जारी करता है जिसमें संकटग्रस्त जातियों एंडेंजर्ड स्पीसीज की लिस्ट को वो जारी करता है। इसके अलावा अपन बात जो विलुप्त हो गई या फिर जो विलुप्ति कगार पर या जो अपन बात की रिस्क पे है, जोखिम पे है, तो रेड डाटा लिस्ट आ, वो जारी करता है। और रेड डाटा लिस्ट किसके अकॉर्डिंग जारी करता है, आईयूसीएन। तो अकॉर्डिंग दिस क्वेश्चन आंसर क्या होगा बेटा, second, clear. Next question number 47, तो बेटा ध्यान दें, in India maximum biodiversity seen at, Bharat में अधिकतम जैव विविधता कहां पर देखी जाती है? तो आप समझ पा रहे हैं बेटा जी कि जो इंडिया के अंदर वेस्टर्न घाट है, ईस्टर्न हिमालय है, वो इंडिया के हॉटस्पॉट रीजन है, क्लियर, इंडो बर्मा रही। तो आप जानते हो 34 हॉटस्पॉट रीजन है, 34 पहले 25 थे, फिर 9 और, तो 34 हॉटस्पॉट में 3 हॉटस्पॉट इंडिया में है, क्लियर। तो eastern Himalaya and Andaman Nicobar island, eastern Ghat and western Ghat, central and western Himalaya और eastern Himalaya and western Ghat. तो भाई इंडिया के अंदर जो सबसे ज्यादा Biodiversity है वो आप समझ पा रहे हैं बेटा जी कि ईस्टर्न हिमालय, पूर्वी हिमालय, ईस्टर्न हिमालय और वेस्टर्न घाट, ये इंडिया के हॉटस्पॉट रीजन है, hotspot region, hotspot region of biodiversity, clear है। तो according this question answer will be 4, clear. Next question number 48, तो ध्यान दे बेटा जी, which of the following is not considered an ex situ strategy of plant conservation, पादप संरक्षण की निमित्त में कौन एक बाह्य स्थानीय योजना नहीं है? <clears throat> फिर वही क्वेश्चन भाई कौन से एक्सिटिव नहीं है, इसमें आपसे इंस्टीट्यूट पूछा है, <clears throat> तो सीड बैंक अभी पहले आया था क्वेश्चन में, एक्सिटिव है, क्लियर। क्रायोप्रिजर्वेशन बैंक्स वो क्या है, एक्सिटिव है, क्लियर। बॉटनिकल गार्डन क्या है, जूलॉजिकल पार्क और बॉटनिकल गार्डन क्या है बेटा जी, एक्सिटिव है। और फिर आपका क्वेश्चन होगा कि भाई शिफ्टिंग कल्टीवेशन, इसका इनसे मीन नहीं है, तो according this question answer will be 4, clear. Next question number 49, Cryopreservation of gamete of threatened species in viable and fertile condition can be referred to as. संकटग्रस्त स्पीसीज के युग्मकों का जीवनक्षम और जननक्षम स्थिति में निम्न ताप परीक्षण को क्या कहा जाता है? तो आप समझ रहे हैं कि जो कम ताप पर संरक्षण के उसको आप कहते हो क्रायोप्रिजर्वेशन टेक्निक, क्लियर। और आप बेटा जी यहाँ पर कि इन सिटू क्रायोप्रिजर्वेशन और Biodiversity जैव विविधता का स्वस्थ निम्न ताप संरक्षण, in situ conservation of biodiversity जैव विविधता का स्वस्थ संरक्षण, advance ex situ conservation of biodiversity. तो आप समझ रहे हैं कि संकट स्पीसीज के युग्मों का जीवन सम और जनन सम स्थिति में निम्न ताप पर आप उसको क्या करेंगे, तो आप समझ रहे हैं बेटा जी ये आपका होगा advanced ex situ conservation of biodiversity, क्योंकि अपन उनको क्रायोप्रिजर्वेशन टेक्निक की बात करेंगे और क्रायोप्रिजर्वेशन टेक्निक की बात करेंगे तो आप जानते हो कि एडवांस टेक्निक है और एडवांस टेक्निक के अकॉर्डिंग आप समझ रहे हैं कि according this question answer will be third, clear. और नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50। तो क्वेश्चन नंबर 50 आप देखें बेटा, in which of the following both pair have correct combination, निम्न में से दोनों युग्म सही संयोजित हैं। In situ conservation tissue culture गलत हो गया, एक्स सिटू सेक्रेड ग्रुप, जबकि ये तो इन सिटू है और ये क्या है एक्स सिटू, तो ये रॉन्ग हो गया, क्लियर। और फिर इन सिटू कंजर्वेशन स्वस्थान संरक्षण नेशनल पार्क सही है, ex situ conservation botanical garden, तो ये इन सिटू है ये एक्स सिटू है, तो ये करेक्ट है, clear. In situ conservation cryopreservation wrong हो गया, ex situ conservation wild life sanctuary गलत हो गया, in situ conservation seed bank गलत हो गया, ex situ conservation national park गलत हो गया। तो आप समझ रहे हैं according this question answer will be second, clear. तो बहुत अच्छी बात है ना ये। अब आप नेक्स्ट करें question number 51, most animal are tree dweller in, अधिकांश जंतु वृक्षों पर पाए जाते हैं। तो आप भी समझ सकते हैं अच्छे से कि भाई ज्यादातर जो ट्री बोर होते हैं अधिकांश ट्रीज पर पाए जाते हैं, वो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में आपके होते हैं। कहाँ पर होते हैं दोस्तों? ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में, क्लियर है। तो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के अंदर के जो ट्री ड्वेलर्स आपके पाए जाते हैं, क्लियर। अब आप समझ पा रहे हैं कि ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में लेना कंठ लताएं, एपिफाइट्स अधिपादप भी होते हैं, बहुत ज़्यादा ह्यूमिड एरिया होते हैं, वो बहुत ज़्यादा टेम्परेचर वहाँ पर होता है, रेनफॉल भी बहुत अच्छा होता है, तो वहाँ पर एक अच्छी क्लाइमेट होती है, Biodiversity हाई होती है, clear. Next question number 52, which of the following is the most important cause of animal and plant being driven to extinction? जंतु और पादपों की विलुप्ति का कौन सा सबसे मुख्य कारण है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भाई। आप जानते हो कि जो Biodiversity लॉस के इविल इविल क्वार्टेट है, चार बुराइयां हैं, इविल क्वार्टेट, क्लियर। फर्स्ट आपका है हैबिटेट लॉस सबसे इंपॉर्टेंट एंड फ्रेगमेंटेशन, देन आपका है इन्वेजन ऑफ एलियन स्पीसीज, और आप समझ पा रहे हैं कि जो और एक्सप्लोइटेशन है, अतिदोहन है, और आप जानते हैं कि कोएग्जिस्टेशन है, सविलोपन है, तो ये सारे हैं। आप समझ पा रहे हैं बेटा कि यहाँ पर एलियन स्पीसीज इन्वेजन नहीं आएगा, हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन, तो आप जानते हैं क्वेश्चन फिर रिपीट भी हो गया। तो सबसे जो प्रमुख आइंस्टाइन लाइन है, सबसे जो प्रमुख कारण है, जो सबसे आप जानते हो कि मैन कोज है, clear, most important cause for animal and plant being driven to extinction, यानी विलुप्ति होने का कगार का कारण है, वो है habitat loss and fragmentation. Clear? तो according this question answer will be second. Clear? Next question number 53, which one of the following is a characteristic feature of cropland ecosystem? निम्नलिखित में से कौन सा एक कृषि भूमि पारितंत्र अभिलक्षण है? मैं आप अच्छे से जानते हैं बेटा जी कि जो एग्रीकल्चर लैंड होगी, एग्रीकल्चर लैंड तो एक ही टाइप के प्लांट की जो वेराइटी वहां पर ग्रो कराई जाएगी। क्लियर? और वो आप जानते हो कि मैन मेड इकोसिस्टम है, आर्टिफिशियल इकोसिस्टम है। क्लियर? तो आप समझ रहे हैं कि लीस्ट जेनेटिक डाइवर्सिटी, तो वहां सबसे न्यूनतम आनुवंशिक विविधता होगी, 100% है। क्लियर? क्योंकि आप समझ रहे हो कि भी एक ही वेराइटी को ग्रो कराया जाता है क्रॉप के अंदर, जैसे वीट की किसी एक वेराइटी को एक बड़े लैंड एरिया में ग्रो कराया जा रहा है। क्लियर? तो वहाँ जो जेनेटिक डाइवर्सिटी है वो लिस्ट है, बहुत कम है, क्योंकि एक ही वेराइटी स्पीसीज भी नहीं, एक वेराइटी है ओनली। क्लियर? <coughs> फिर आपका है कि एब्सेंस ऑफ वीड, ऐसा पॉसिबल नहीं है, वीड तो हो सकता है। इकोलॉजिकल सक्सेशन वहां मीन ही नहीं है। एब्सेंस ऑफ सॉइल ऑर्गेनिज्म तो प्रेजेंट होंगे। तो according this question answer will be first. Clear? Next, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर 54 है। तो स्टूडेंट आप ध्यान दें, बहुत इंपॉर्टेंट 54 कि how many hotspot of biodiversity in the world have been identified till date by Norman Meyer, कि नॉर्मन मेयर द्वारा अब तक विश्व में कितने जैव विविधता वाले हॉटस्पॉट पहचाने जा चुके हैं। तो मैंने आपको बताया था hotspot region of biodiversity, hotspot region of biodiversity. तो नॉर्मन मेयर ने कंसेप्ट दिया था, और आपको पता है स्टूडेंट्स कि Biodiversity के जो हॉटस्पॉट रीजन होते हैं वो आप समझ पा रहे हैं कि वो रीजन होते हैं जहां पर हाई Biodiversity है, उच्च जैव विविधता है, हाई एंडेमिज्म है, एंडेमिज्म की डिग्री हाई है मतलब स्थानिकता उच्च है, कुछ स्पेसिफिक स्पीसीज वहीं और कहीं नहीं है। इसके अलावा जो डिग्री ऑफ एंडेंजर्ड, संकट की डिग्री वहां पर हाई है। क्लियर? और आप समझ पा रहे हैं कि वो त्वरित आवासीय क्षति के क्षेत्र यानी एसिलेटेड हैबिटेट लॉस, क्योंकि वहां अच्छे संसाधन है तो लोग उनको जल्दी से वनों को खत्म कर रहे हैं। क्लियर? तो ऐसे रीजन को अगर अपन बचाएं तो Biodiversity में बहुत अच्छी अपन हेल्प मिलेगी। अब ये एक से कह रहे भी, जब इनिशियली तुम जानते हो कि 25 हॉटस्पॉट रीजन थे और बाद में 9 और डिस्कवर्ड हुए, तो टोटल हो गए 34, और टोटल हॉटस्पॉट तो 34 है पूरे वर्ल्ड में, और 3 hotspot region in India. Clear? तो दोनों ही क्वेश्चन बहुत अच्छे आ चुके हैं। क्लियर? तो नॉर्मन मेयर द्वारा अब तक विश्व में कितने जैव विविधता वाले हॉटस्पॉट हैं? 34। According this question answer will be second.
Next question number 55, student ध्यान दें, रेड लिस्ट कंटेंट डाटा और इंफॉर्मेशन ऑन, लाल सूची में किनके बारे में आंकड़े या सूचना होती है? तो वही चीज आ गई कि जो आईयूसीएन, आईयूसीएन एवरी ईयर जो रिलीज करती है red data list, red data list, और बताया भी है कि आईयूसीएन अकॉर्डिंग, आईयूसीएन 2004 के अकॉर्डिंग, तो उसमें वो जितने भी एंडेंजर्ड स्पीसीज हैं और आप जानते हो कि उनके ऊपर आपने ध्यान नहीं दिया तो वो एक्सटिंक्ट यानी विलुप्त हो जाएंगी जल्दी ही, उनकी लिस्ट को जारी किया जाता है। तो यहाँ पर देखो आपका आंसर होगा कि plant whose product are international trade, वे पादप जिनके उत्पाद अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के हैं, कोई मतलब ही नहीं है। थ्रेटनड स्पीसीज संकटापन्न जाती हैं, एंडेंजर्ड या थ्रेटन्ड, तो ये करेक्ट है। मैराइन वर्टिब्रेट ओनली गलत है। ऑल इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट प्लांट गलत है। Clear, according this question answer will be second. Next question number 56, Alexander, question number 56, Alexander von Humboldt described for the first time. Alexander von Humboldt ने सर्वप्रथम किसको वर्णित किया? क्लियर, तो आपको पता होना चाहिए बेटा जी कि लॉ ऑफ लिमिटिंग फैक्टर हो गया, स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप, और उसके बाद अपन बात है population growth equation, ecology biodiversity. आपको पता है कि अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट में जो साउथ अमेरिका के फॉरेस्ट थे वहां पर आप समझ सकते हो कि स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप, क्लियर, उन्होंने कहा कि अगर अपन एरिया इंक्रीज करेंगे तो एक पर्टिकुलर टाइम तक की स्पीसीज एरिया डाइवर्सिटी इंक्रीज होगी, उसके बाद आपकी कांस्टेंट हो जाएगी। और इसको अगर अपन लॉग स्केल बात करेंगे तो ये स्ट्रेट लाइन आपकी आएगी, इसके लिए S बराबर सी ए जेड और ये आपका लॉग S बराबर log C plus Z log A, clear. और जितना ज़्यादा बड़ा एरिया होगा, आप जानते हैं कॉन्टिनेंट होगा या फिर ट्रॉपिक रेन फॉरेस्ट, उतनी ही ऊपर जाकर ये स्टेबल होगा। तो ये जो, अम, खड़ी लाइन है, तिरछी लाइन जो है, वो आप समझ रहे हैं कि ज़्यादा आएगी रिग्रेशन कोएफिशिएंट जेड की वैल्यू को, जो आप जानते हो कि अधिक तिरछी आएगी, इसमें, अ, जो ग्रेडियंट है ढाल में प्रवणता ज़्यादा होगी, तो जेड का मान ज़्यादा, विविधता भी क्या होगी ज़्यादा। तो स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप उन्होंने प्रोवाइड किया था। According this question answer will be second. Clear. Next question number 57, pollen grain can be stored for several years in liquid nitrogen having a temperature. पराग कणों का बहुत वर्षों के लिए द्रव नाइट्रोजन में, तो ये एक एक्सिटिव टेक्निक है। और एक्सिटिव यानी आप जानते हो कि लिक्विड नाइट्रोजन माइनस वन नाइनटी सिक्स पर क्रायो प्रिजर्वेशन टेक्निक है, क्रायो प्रिजर्वेशन टेक्निक है। तो ये माइनस वन नाइनटी यहाँ पर करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 57 का आंसर फर्स्ट है। Next question number 58, all of the following are included in ex situ conservation except. अब यहाँ पर बेटा जी आप ध्यान दे देखो कि इन सिटू टेक्निक से और एक्स सिटू कितनी बार क्वेश्चन आ गया, और दिमाग आप इतना सा लगा लें कि इन सिटू टेक्निक होती किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म को उसके नेचुरल हैबिट में चाहे एक टाइगर है लेकिन पूरे फॉरेस्ट को कंजर्व करें, उसको प्रोटेक्ट करें, तो वो आपका होता है इंस्टीट्यूट। अब जो नेशनल पार्क बनाए, large area biosphere reserve, national park, wildlife sanctuaries, ये जो सारे बताए सेक्रेड ग्रूव्स, हॉटस्पॉट, ये सारे क्या हैं, इंस्टीट्यूट हैं। लेकिन आप जानते हो कि पर्टिकुलर प्लेस पे एंडेंजर्ड स्पीसीज को ह्यूमन केयर में अगर रखा जाए तो वो आपका क्या होता है, एक्सिट्यू होता है। क्लियर। तो यहाँ से आप सोचा है कि भाई, अ, कौन सा बाह्य स्थानीय संरक्षण में नहीं आएगा, भाई बॉटनिकल गार्डन एक्सिट्यू में आएगा, बीज बैंक एक्सिट्यू में आएगा, सेक्रेड ग्रूव्स नहीं आएगा। और वैसे वाइल्ड लाइफ सफारी पार्क आ जाते हैं एक्सिट्यू में, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी नहीं आती, आप समझ रहे हैं ना। तो आप समझ रहे हो कि यहाँ सेक्रेड ग्रूव नहीं आएगा, ये इंस्टीट्यूट है, तो according this answer will be third. तो बेटा जी आप क्या है कि एक्सिट्यू इंस्टीट्यूट एक पर्टिकुलर लिस्ट तैयार कर ले ढंग से, तो फिर आपका कोई क्वेश्चन कर देखो कितनी बार क्वेश्चन पूछे गए आपसे। क्लियर। तो फिर आप नेक्स्ट करें। Clear. Question number 59, which of the following is the most important cause for animal and plant being driven to extinction? पादप और जंतुओं को विलोपन के कगार के लाने के लिए, अ, निम्न में कौन सा सबसे महत्वपूर्ण कारण है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सबसे इंपॉर्टेंट कारण कौन सा है, वही habitat loss. Clear. Evil quartet के अंदर तो यहाँ पर देखो इकोनॉमिक एक्सप्लोइटेशन और एक्सप्लोइटेशन भी है सेकंड नंबर पे, फिर एलियन स्पीसीज ये भी है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट आपका जो सबसे मेन कॉज है जो एंशिएंट लाइन दे रखी है वो है हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन। क्योंकि आपको पता है बेटा tropical rain forest, tropical rain forest जो 14% लैंड एरिया पे स्प्रेड थे, आज आप डिक्रीज होकर जानते हो 6% पे रह गए हैं। और Amazon rain forest lungs of planet, जिनको भी बहुत ज़्यादा अमाउंट में एग्रीकल्चर के लिए या ग्रास लैंड के लिए वहाँ पर बहुत ज़्यादा उनकी कटाई हो रही है, जो बहुत चिंता का विषय है नेचर के लिए। क्लियर। तभी अपन ऐसे संकटों से जूझ रहे हैं, नेचर को अपन चैलेंज कर रहे हैं या फिर, अ, रिसोर्सेज को अपन खत्म कर रहे हैं। क्लियर। तो आप समझ पा रहे हैं कि habitat loss and fragmentation, according this question answer will be third. Then next question number 60, the earth summit held in Rio de Janeiro in 1992, uh, was called. सन उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरियो में संपन्न हुआ पृथ्वी सम्मेलन, अ, क्यों किया गया था? तो भाई रियो डी जेनेरियो के अंदर जो, अ, सम्मेलन आपका हुआ था, आपको भी पता होना चाहिए बेटा कि रियो डी जेनेरियो के अंदर जो संकल्प हुआ था to assess threat pose to native species invasive weed species, आक्रामक अतर्पण जातियों द्वारा स्थानीय जातियों में जोखिम के मूल्यांकन के लिए नहीं, CF for immediate step to discontinue use of CFC that were damaging the ozone layer, CFC के उपयोग को तत्काल समाप्त करने के लिए जो ओजोन परत का ह्रास कर रही है, to reduce CO2 emission and global warming, CO2 उत्सर्जन और वैश्विक उष्मन को कम करने के लिए, और for conservation of biodiversity and sustainable utilization of its benefits, कि जैव विविधता के संरक्षण के लिए और उससे लाभ धारण, धारणी उपयोग के लिए। तो आप समझ पा रहे हैं कि भाई जो summit held Rio de Janeiro जो हुई था पृथ्वी सम्मेलन, वो आता जैव विविधता के संरक्षण और इसके लाभ के धारण उपयोग, यानी अपन संसाधनों का नियति से उपयोग करें। क्लियर? तो according this question answer will be क्या होगा, 4। The next question number 61, which one of the following is not a method of in situ conservation of biodiversity. अब बार बार वही कि यहाँ पर देखो बॉटनिकल गार्डन, अब यहाँ not a method of in situ, तो बॉटनिकल गार्डन क्या है, एक्स सिट्यू सही आ गया। अब सेक्रेड ग्रूव्स इन सिट्यू है, क्लियर, इन सिट्यू है सेक्रेड ग्रूव्स, क्लियर। अब देखो बायोस्फीयर रिजर्व है, इन सिट्यू है, क्लियर। अब आप देखो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इन सिट्यू है, क्लियर। तो यहाँ पर एक्स सिट्यू क्या हुआ आपका, बॉटनिकल गार्डन। तो आपसे पूछा कि not a method of in situ, clear. तो according this question answer will be first. ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हो चुका है बेटा, क्लियर। अब आप देखें next question number 62, Kyoto protocol was endorse at, Kyoto protocol का अनुमोदन कहाँ हुआ था? तो अपन कहें कि कॉप थ्री, कॉप थ्री की अपन बात करते हैं, क्लियर। तो बेटा जी आप बात कर रहे हो कि भाई कॉप थ्री ये आपका होता है, अपन कॉप थ्री आंसर इसका होगा थर्ड 62 का। Next question number 63, global warming can be controlled by, global warming can be controlled by increasing deforestation, slowing down the growth of human population, वनोन्मूलन में वृद्धि करके और जनसंख्या वृद्धि की दर को कम करके। पॉसिबल ही नहीं इनके डिफॉरेस्टेशन, अगर अपन वनोन्मूलन को बढ़ावा देंगे, वनों की कटाई को बढ़ावा देंगे तो ग्लोबल वार्मिंग ज्यादा होगा, CO2 emission ज्यादा होगा, तो ये रॉन्ग हो गया। फिर आपका वनोन्मूलन में वृद्धि, increasing deforestation, reducing efficiency of energy usages, ये भी पॉसिबल नहीं है। फिर है रिड्यूसिंग डिफॉरेस्टेशन, वनोन्मूलन कम करके, cutting down use of fossil fuel, तो ये करेक्ट आंसर है अकॉर्डिंग थर्ड, क्लियर। और reducing reforestation, increasing use of fossil fuel, ये भी गलत है भाई। अपन को ग्रीन हाउस के लिए यानी ग्लोबल वार्मिंग के लिए CO2 सबसे मेन रेस्पॉन्सिबल है। अब CO2 के इमिशन को, CO2 के उत्सर्जन को कम करना है, क्लियर। तो अपन को फॉरेस्टेशन यानी रिफॉरेस्टेशन, वनों को तो बढ़ावा देना पड़ेगा ताकि जितनी ज्यादा ग्रीनरी होगी वो CO2 को फोटोसिंथेसिस में यूज करेंगे, क्लियर। और आप जानते हो कि जो फॉसिल फ्यूल्स हैं या फिर बर्निंग वुड है, इनको अपन को डिक्रीज करना पड़ेगा, कैसे न कैसे अपन को CO2 के अमाउंट को डिक्रीज करना होगा, क्लियर। तो according this question answer will be third. Next question number 64, the air prevention and control of pollution act into force. तो ये एक्ट जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि water prevention control, water pollution prevention control act आपका है 1974 और air prevention and control pollution जो एक्ट आपका है 1981 और एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट, एनवायरमेंट ये सबसे इंपॉर्टेंट है, एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट। तो जो एनवायरमेंट प्रोटेक्शन, प्रोटेक्शन एक्ट था वो प्रोटेक्शन एक्ट आपका है 1986 में। क्लियर? और आप जानते हो कि ध्वनि को भी, फिर साउंड को भी, या जो नॉइज है उसको भी फिर बाद में एयर पोल्यूशन में 1987 में। तो मैंने सारे आपको एक्ट बता दिए ना, इसलिए याद करवा दिए। तो according this question answer will be 4। Clear? और फिर आप कहते हो next question number 65, a location with luxuriant growth of lichen on the trees indicate that. आपको ही पता है कि जहां SO2 का पोल्यूशन होगा वहां तो लाइकेन कभी ग्रो ही नहीं कर सकता, वो अच्छा इंडिकेटर है। और SO2 pollution area में तो ग्रो ही नहीं कर सकता, इसलिए लाइकेन सबसे अच्छे ट्रीज पर वहां ग्रो करेंगे जहां पोल्यूशन नहीं है। क्लियर? तो आप समझ रहे हैं कि ट्रीज आर वेरी हेल्थी नहीं होगा, ट्रीज हैवीली नहीं, और लोकेशन हाईली पोल्यूटेड बिल्कुल ही नहीं, location is not polluted, 100% correct answer is 4। Clear? Question number 66, the zone of atmosphere in the which the ozone layer is present is called. वायुमंडल का वह क्षेत्र जिसमें ओजोन परत उपस्थित होती है। तो आप भी जानते हो कि ट्रोपोस्फीयर जो क्षोभ मंडल होता है 0 से 16 किलोमीटर, फिर स्ट्रेटोस्फीयर आता है समताप मंडल, उसका जो ऊपर लेयर होता है वो आपका होता है ओजोन लेयर। क्लियर? तो यहाँ पर आप समझ रहे हैं कि स्ट्रेटोस्फीयर मतलब समताप मंडल वाला एरिया होगा, आंसर क्या होगा? Third. Clear? Next question, what gases are produce in anaerobic sludge digester. कौन सी गैसें अवायवीय जो आप जानते हो अपंग सपचन में उत्पन्न होती है? क्लियर? तो आप समझ पा रहे हैं कि यहाँ पर methane, hydrogen sulphide and CO2। According this question answer will be second, बाकी में तो टू टू ये है। क्लियर? तो सेकंड इसका आंसर होगा। Next question number 68, a scrubber in the exhaust of a chemical industrial plant removes. एक रासायनिक प्रौद्योगिकी संस्थान के विकास में लगा हुआ स्क्रबर क्या हटाता है? आपको पता है बेटा कि एयर पोल्यूशन में जो तीन डिवाइसेज आपको दे रखी है, सबसे पहले आपको दे रखी है ईएसपी, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर। तो एग्जॉस्ट में मौजूद 99% से भी ज्यादा जो पार्टिकुलेट मैटर होता है, कणिकीय प्रदूषण को रिमूव कर देता है ईएसपी, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर आप जानती हो कि वहां अपन बात रहे कि highly negatively charged electrode wires लेते हैं और 1000 वोल्ट जब पास करते थे ये डिस्चार्ज कोरोना फॉर्म हो जाता है। क्लियर? आप जानते हो कि ये highly negatively charge electrode wires, तो फिर ये आपका इलेक्ट्रॉन डिस्चार्ज कोरोना, और ये डर्टी एयर होती है, यहाँ जिंक की अंडरग्राउंडेड ये प्लेट्स होती हैं, जैसे ये डस्ट पार्टिकल से ये इलेक्ट्रॉन खूब ज़्यादा यहाँ रिमूव होते हैं तो सड़ जाते हैं, तो फिर यहाँ गिर जाएंगे नीचे। क्लियर? अट्रैक्ट होकर। तो ये तो होता है ईएसपी। फिर अपन कहते हैं कि जो कण जिनका साइज, पार्टिकल जिनका साइज 2.5 से कम हो, बहुत लेस साइज के हों, या SO2 जैसी जो आप जानते हो कि विषैली गैस होती है, SO2 जैसी गैस को रिमूव करने के लिए किसको, स्क्रबर मार्जक। तो स्क्रबर मार्जक में आप अच्छे से देखते हैं, स्क्रबर में, स्क्रबर में आप देखते हैं कि इस फॉर्म में स्क्रबर होता है।
यहाँ से अपन डर्टी एयर देते हैं, यहाँ लाइम का स्प्रे देते हैं अपन, लाइम का स्प्रे है ना, वाटर लाइम स्प्रे। तो यहाँ SO2 lime से रिएक्ट करके CaSiO2 हो जाता है, है ना, तो यहाँ गिर जाएगी CaSO4, calcium sulphate का जो अवक्षेप बनेगा कैल्शियम सल्फेट है ना, ये CaSO4, clear. और पार्टिकुलेट मैटर वेट होकर यहाँ गिर जाएगा, तो इसको आप कहते हैं स्क्रबर। तो भाई आप क्या करता है, gases like sulphur dioxide, sulphur dioxide जैसे गैस को वो रिमूव कर देता है। तो आंसर क्या होगा, first particulate matter of size less than 2.5, clear. Gases like ozone नहीं होगा, और particulate matter of the size 2.5 metre less, clear. लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है gases like sulphur dioxide, clear. तो ये स्क्रबर आपका होता है, according this answer will be first. Next question number 69, highest contribution by green house gas to total global warming. एक समूचे वैश्विक उष्मन के लिए किस हरित गैस, गैस का सबसे अधिक योगदान होगा? आपको ही पता है बेटा जी कि जो ग्रीन हाउसेज गैसेज होती हैं, जो जनरली आपकी नॉर्मल एनसीईआरटी में दे रखी हो, तो ये है कि आप जानते हो कि मोर देन 60% जो होती है वो CO2 होती है, 60%। तो फर्स्ट प्रायोरिटी के ऊपर क्या आएगी, CO2। फिर आप जानते हो कि, अ, जो 20% आपकी होती है CH4 के बाद मेथेन होती है, क्लियर। CH4 क्या होती है, मीथेन। फिर 14%, सिक्स, अबाउट 60%, 20% और फिर CFC 14%, क्लोरोफ्लोरोकार्बन 14%। तो फिर आपकी क्या होती है, CFC, clear. और फिर आपका होता है 6% N2O, तो फिर आपका होता है N2O कितना, 6%, क्लियर। इसके अलावा आप जानते हो कि SO2 ऐसी गैसेस भी हो सकती हैं जो, अ, NEET 2019 में क्वेश्चन आया केमिस्ट्री एनसेट से इनसे मिलाकर, क्लियर। तो आप समझ पा रहे हैं बेटा कि ये आपका होता है। अब यहाँ तो आपसे पूछा कि सबसे मेजर कौन सी है, तो CO2, तो according this answer will be first CO2। Yes, next question number 70, in a lake polluted with pesticide the highest level of pesticide will be found. पीड़कनाशी प्रदूषित झील में पीड़कनाशी का स्तर सबसे अधिक किसमें होगा, फिश में, हाइड्रोफाइट्स में, वाटर बर्ड्स में या प्लैंकटन में? तो सबसे ज्यादा होगा वाटर बर्ड्स में, जो सीगल होता है, क्लियर। आपको पता है बेटा कि, अ, जो भी पेस्टिसाइड होते हैं या फिर स्पेशली अपन डीडीटी या मरकरी एचजी की बात करते हैं, बायोमैग्निफिकेशन शो करते हैं, तो इनका क्या है कि ना तो मेटाबॉलिज्म में पार्ट करता है ऑर्गेनिज्म इनको, आप जानते हैं इनका डिग्रेशन भी नहीं होता, तो ट्रॉफिक लेवल पे इनका कंसंट्रेशन इंक्रीज होता जाता है, उसका बायोमैग्निफिकेशन कहते हैं, क्लियर। इसलिए आप जानते हो कि जैसे आपको डीडीटी का एक Best एग्जांपल वहां दे रखा है, phytoplankton, zooplankton, small fish, large fish and then fish eating bird.
जो सीगल होता है, तो आप समझ रहे हैं कि उसके अकॉर्डिंग इसका आंसर आपको करना है। Clear. Next question number 71, which one is wrongly matched? निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है? IUCN International Union for Conservation of Nature and Natural Resources, IUCN International Union for Conservation of Nature Natural Resource गलत सही है। Clear. UNEP United Nation Environment Panel सही है। IPCC Inter Government Panel on Climate Change, CITES Convention on International Trade of Endangered Species. तो ये आप समझ पा रहे हैं बेटा कि 71 क्वेश्चन के अंदर आपका होगा UNEP, sorry United Nation Environment Panel, ये सही नहीं है। तो आप समझ रहे हैं कि according this question answer will be second. Clear. Question number 72, high value of BOD biochemical oxygen demand indicate that, BOD के उच्च मान से संकेत मिलता है कि consumption of organic matter in the water is higher by the microbes. सूक्ष्म जीवों पानी में कार्बनिक पदार्थ की खपत अधिक, water is pure, water is highly polluted और वाटर is less polluted. तो बीओडी अगर जितनी ज्यादा होगी उतना ही ज्यादा क्या होगा, बीओडी होती है कि जैसे एक लीटर वाटर में, एक लीटर वाटर में जितना ऑर्गेनिक मैटर है उसको कंज्यूम करने के लिए जो माइक्रोब्स को O2 required होती है, दैट इज बीओडी। अपन कहते हैं BOD is directly proportional organic matter, BOD is directly proportional organic matter. और जितना ज्यादा बीओडी होगा, जितना बीओडी ज्यादा होगा उतना ही वाटर हाईली पोल्यूटेड होगा। वाटर क्या होगा, हाईली पोल्यूटेड, तो पानी बहुत ही ज्यादा पोल्यूटेड होगा। क्लियर। तो ये आपको तो वाटर इज हाईली पोल्यूटेड, पानी अत्यधिक प्रदूषित है। तो आप समझ रहे हैं कि, अ, 72 के अंदर आपका आंसर क्या होगा, थर्ड होगा। क्लियर। तो ये आपका थर्ड आंसर हो गया। Next question number 74, which of the following is not one of the prime health risk associated with greater UV radiation through the atmosphere due to depletion of stratosphere ozone? समताप मंडल के ओजोन के सेकंड वायुमंडल उच्चतर यूवी विकिरण से संबंधित निम्न प्रमुख जोखिमों का एक है। तो आप जानते हो कि भाई अपनी स्किन सेल्स को डैमेज कर देता है, स्किन सेल को आप समझ पा रहे हैं कि डैमेज कर देता है, और इंक्रीज लीवर कैंसर, तो यहाँ पर आपका लीवर कैंसर करता ही है। इंक्रीज, सॉरी यहाँ आपसे पूछा है which of the following is not of the prime health risk associated with greater UV radiation through the atmosphere due to depletion of stratosphere ozone, कि समताप मंडल के ओजोन के क्षय के कारण वायुमंडल उच्चतर है यूवी विकिरण से संबंधित निम्नलिखित प्रमुख स्वास्थ्य जोखिमों में से कौन सा एक नहीं है? तो लीवर कैंसर नहीं हो सकता, स्किन कैंसर होता हो ये नहीं है। इंक्रीज्ड स्किन कैंसर 100% सही है, रिड्यूस इम्यून सिस्टम ये भी सही है, डैमेज टू आई जो जानते हो कलर आप जानते हो कि स्नो ब्लाइंडनेस हो जाता है, तो ये तीनों अफेक्ट है उसका ये नहीं है, तो according to answer will be first.
Next question number 75 students, तो देखें Rachel Carson famous book Silent Spring related to, Rachel का प्रसिद्ध पुस्तक नीरव वसंत साइलेंट का संबंध किससे है? क्लियर। तो अपन बात करते हैं बेटा जी कि जो राचेल कार्सन की बुक है, राचेल कार्सन की जो आप समझ पा रहे हैं बेटा कि जो बुक है उसका किससे रिलेशन है, तो पेस्टिसाइड पोल्यूशन से उसका, राचेल कार्सन की बुक का। क्लियर। तो ये आपका आंसर क्या होगा इसका, सेकंड। क्लियर। इकोसिस्टम मैनेजमेंट से नहीं है, नॉइज पोल्यूशन से नहीं है, पॉपुलेशन एक्सप्लोजन से भी नहीं है। Clear. Next question number seventy, acid rain is caused by increase in the atmosphere concentration of, आपको पता है कि भी एसिड रेन किससे होती है, SO2 NO2, और एसिड रेन में H2SO4 HNO3 होता है। क्लियर। तो according this question answer will be third. Next 77, increase in concentration of the toxin at successive trophic level known as, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन आया कि भी increase in concentration of toxicant at successive trophic level known as, अनुक्रमिक पोषक पोषित स्तरों पर विष की सांद्रता बढ़ने को क्या कहोगे आप? कि अगर ट्रॉफिक लेवल, देखो अपन कोई चीज खाते हैं, अगर अपने बॉडी के अंदर उस मेटाबॉलिज्म में यूज हो जाए या डिग्रेड हो जाए तो वो आप समझ पा रहे हो आ, कि वो बायोडिग्रेडेबल। लेकिन आप जानते हो जो नॉन बायोडिग्रेडेबल होता है, स्पेशली जो पेस्टिसाइड्स हैं, डीडीटी है या जो हैवी मेटल्स हैं, मरकरी है, तो ना तो इनका डिग्रेडेशन होता है ना मेटाबॉलिज्म में यूज होते हैं, और ये लिपिड में डिजोल्व होते हैं, तो ये बॉडी में इनका जो कंसंट्रेशन होता है ट्रॉफिक लेवल पे इंक्रीज होता जाता है। इसको आप कहते हो बायोमैग्निफिकेशन, जैव आवर्धन। तो आप समझ रहे हैं कि एक टॉपिक है एनसीईआरटी के अंदर बायोमैग्निफिकेशन, बायोमैग्निफिकेशन जैव आवर्धन, और आपको अच्छे से दे रखा है जैव आवर्धन डीडीटी का एग्जांपल देकर, तो यहाँ पर आंसर होगा थर्ड बायोमैग्निफिकेशन। बाकी बायो ट्रांसफॉर्मेशन मीन ही नहीं है, बायो जियोकेमिकल साइकिल तो गैसेस या सेडिमेंट्री साइकिल होते हैं। Clear. According this question answer will be जो है। अब आप ध्यान दें question next, question number 78, a river with an inflow of domestic sewage rich in organic waste में रिजल्ट इन, एक नदी में जब कार्बनिक अपशिष्ट से भरपूर घरेलू वायु मल बहकर गिरता है तो परिणाम क्या होगा? आप भी जानते हो कि जैसे ही रिवर में डोमेस्टिक सीवेज है तो उसमें सबसे ज्यादा क्या होता है, ऑर्गेनिक मैटर, और वो डिग्रेडेड है, तो जैसे ही वो जाएगा तो बैक्टीरिया को मटेरियल मिलेगा, बैक्टीरिया बहुत फास्ट उसको डिकम्पोज करेंगे, उसमें ऑक्सीजन रिक्वायर्ड होगी, तो वाटर की ऑक्सीजन लो जाएगी, डीजल ऑक्सीजन, तो जो फिशेज और अदर एक्वेटिक और उनकी क्या होगी, डेथ हो जाएगी। आप समझ पा रहे हैं ना? आप वो ग्राफ भी देखते हैं कि जैसे ही डोमेस्टिक सीवेज का डिस्चार्ज होता है, घरेलू वायु का विसर्जन होता है, तो बहुत फास्ट डीओ गिरता है और बीओडी उड़ जाता है, तो जो भी एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म उनकी डेथ हो जाती है, फिर बहुत टाइम बाद में रीअपियर होते हैं वो। तो यहाँ पर आपका होगा increase increased population of aquatic food web organism, जलीय भोजन की समष्टि में वृद्धि हो जाएगी, नहीं। And increase production of fish due to biodegradable nutrient, गलत। Death of fish due to lack of oxygen, ये सही है कि जैसे ही बीओडी इंक्रीज होगी तो डिजोल्व ऑक्सीजन कम हो जाएगी, तो एक्वेटिक के लिए ऑक्सीजन अवेलेबल नहीं रहेगी ना। तो आप जानते हैं कि death of fish due to lack of oxygen, तो according this question answer will be third. Clear. Next question number 79, depletion of which gas in the atmosphere can lead to an increase incidence of skin cancer. तो आप भी जानते हो कि स्किन कैंसर है, स्किन सेल एजेजिंग है, इसके अलावा स्नो ब्लाइंडनेस है, या जो म्यूटेशंस हैं, आप जानते हो कि जो यूवी रेज और ओजोन लेयर का डिप्लीशन होगा तो यूवी रेज डायरेक्ट आएगी, यूवी बी सबसे ज़्यादा जो आप जानते हो कि फैतल होती है, बहुत ज़्यादा लेथल होती है, घातक होती है। तो आप समझ पा रहे हैं कि वातावरण में किस गैस की कमी होने पर त्वचा कैंसर के अवसर बढ़ जाएंगे, तो ओजोन लेयर कम हो जाएगी तो डायरेक्टली यूवी रेज आ जाएंगी। क्लियर। तो according this question answer will be first. Next question number 80, joint forest management concept was introduced in India during. ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है बेटा जी, और Biodiversity चैप्टर के लास्ट में आपको ये दे रखा है कि भाई जेएफएम क्या है, जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट क्या है। जॉइंट फॉरेस्ट संयुक्त वन प्रबंधन है, जो लोगों की भागीदारी और उनको भाई अवेयर किया गया कि आप इनके उत्पाद प्रोडक्ट यूज कर सकते हो, लेकिन आपको इनको प्रोटेक्ट करना होगा। तो स्टूडेंट आप ध्यान दें कि भाई joint forest management concept was introduced in India during, संयुक्त वन प्रबंधन की धारणा भारत में किस दौरान, 1980। और ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये वहां से डायरेक्ट एनसीईआरटी से है, बहुत सारे स्टूडेंट्स आंसर नहीं दे पाए थे, तो बहुत अच्छे आप इस डेटा को याद रखें। Clear. Next question number 81, a lake which is rich in organic waste may result in, कार्बनिक अपशिष्ट से भरी किसी झील में क्या हो सकता है? आपको पता है कि यूट्रोफिकेशन होता है, झील की धीरे धीरे एजेजिंग होती है। क्लियर। तो आप कह रहे हैं कि drying of the lake due to algal bloom, शैवाल स्प्रिंग झील का सूख जाना, increase population of fish due to lots of nutrient, mortality of fish due to lack of oxygen. तो सीधी सी बात है कि mortality of fish due to lack of oxygen. Clear. Answer क्या होगा? थर्ड। क्लियर। नेक्स्ट भाई आप समझ पा रहे हैं कि 81 के अंदर क्या होगा? Third. Next question number 82, the highest DDT concentration aquatic food chain is shall occur in, जलीय खाद्य श्रृंखला में अधिकतम डीडीटी की सांद्रता किसमें होगी? तो भाई सीगल, मैंने बताया था ना कि भाई सबसे पहले फाइटोप्लैंक्टन, फिर जू प्लैंक्टन, फिर स्मॉल फिश, फिर लार्ज फिश, फिर फिश ईटिंग बर्ड सीगल। तो आप समझ पा रहे हैं कि according this question answer will be first. Clear. Crab नहीं होगा, फाइटोप्लैंक्टन नहीं होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 83। तो स्टूडेंट आप ध्यान दें, question number 83, which one of the following statement is not valid for aerosols. Aerosol के विषय में निम्न में से कौन सा कथन मान्य नहीं है? क्लियर। तो मैं आपसे बताना चाह रहा हूं कि भी they are alter rainfall and monsoon pattern, ये वर्षा और मानसून की पद्धति को परिवर्तित करते हैं, बिल्कुल नहीं। और एरोसोल धुआं के कण होते हैं तो they cause increase agriculture productivity, इसके कारण कृषि उत्पादकता में बढ़ोतरी होती है। क्लियर। और they have negative impact on agriculture land, ये भी सही है। They are harmful on human health, ये भी सही। यहाँ पूछा आपसे एरोसोल के विषय में कौन सा कथन मान्य नहीं है, तो ये आपकी बात हो जाएगी भी they cause increase agriculture productivity का मीन ही नहीं है, बढ़ा ही नहीं सकते हैं भाई। रेनफॉल मानसून पैटर्न थोड़ा चेंज कर, लेकिन कोज इंक्रीज एग्रीकल्चर में मतलब ही नहीं उनका, तो इसका आंसर क्या होगा? Second. Clear. Next question number 84, which of the following is a secondary pollutant. तो बेटा आप समझ सकते हैं कि देखो स्मोक, स्मोक प्लस फॉग तो आपका होता है स्मॉग, ये आपके सेकेंडरी पोल्यूटेंट होते हैं। प्राइमरी पोल्यूटेंट होता है जो अपने मेन फॉर्म में रहे, मूल रूप में ही रहे, और सेकेंडरी पोल्यूटेंट दो या दो से अधिक प्राइमरी पोल्यूटेंट की रिएक्शन से आपका सेकेंडरी होता है, जैसे सल्फर स्मोक क्लियर, और फोटोकेमिकल स्मोक, फोटोकेमिकल स्मोक। और फोटोकेमिकल स्मोक में आप अच्छे से जानते हो क्या फॉर्म होता है, peroxyacetyl nitrile PAN plus O three, और ओजोन ओ थ्री एक सेकेंडरी पोल्यूटेंट है। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन आया था। क्लियर। तो आप समझ रहे हैं कि आंसर क्या होगा, answer will be second. Clear. Next question number 85, world ozone day celebrated on, विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाएगा? 16 सितंबर को ओजोन डे मनाया जाता है। क्लियर। तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था, answer first. Clear. Next question number 86, in stratosphere which of the following element act as catalyst in degradation of ozone and release of molecular oxygen. समताप मंडल में ओजोन के विकृतीकरण और आणविक ऑक्सीजन की विमुक्ति में कौन सा तत्व उत्प्रेरक के रूप में कार्य करता है? आप जानते हो स्टूडेंट्स की ओजोन लेयर के डिप्लीशन के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जैसे C two F two C L four. अब ये आप जानते हो कि जो यूवी रे से रिएक्ट करता है तो C two F two C L three, और ये आपका होगा फ्री इलेक्ट्रॉन जो कैटलिस्ट के यूज होगा। तो ये जो क्लोरीन होगा, ये क्लोरीन ही ओजोन का क्या करता है, डिप्लीशन करता है। सी एल और जो भी ऑटोमिक, ये डिप्लीशन करता है, ये कैटलिस्ट की तरह बिहेव करता है। ये आप जानते हैं कि मिलियन मॉलिक्यूल का अपना डिप्लीशन कर देता है क्या, क्लोरीन। क्लियर। और आप जानते हो वैसे जनरली जो स्ट्रेटोस्फीयर होता है वहां ओजोन, ओजोन के विघटन की और जो बनने की जो रेट होती है बैलेंस होती है। लेकिन ऐसा होने पर फिर क्या हो जाएगा, ओजोन परत का क्षय हो जाएगा, डिप्लीशन हो जाएगा। तो वहां पर कौन जिम्मेदार है, क्लोरीन। आंसर क्या होगा, third. Clear. Next question number 87, बेटा ध्यान दें, match the item given in column first with those in column second and select the correct option given below. स्तंभ फर्स्ट में दी गई मदों का स्तंभ सेकंड की मदों से मिलान कीजिए और नीचे दिए गए विकल्प में सही का आपको चयन करना है। तो यूट्रोफिकेशन क्या होता है, यूट्रोफिकेशन आप जानते हो किसी भी लेक, झील या स्मॉल पॉइंट लेक की एजेजिंग यानी उसकी आयुवन यानी उसकी एज को बताता है। झील जितनी न्यू होगी, यंग होगी, उतना ही आप जानते हो कि वाटर प्योर होगा, ट्रांसपेरेंट होगा। जैसे जैसे टाइम जाएगा ऑर्गेनिक मलबा, ऑर्गेनिक मैटर इंक्रीज होगा तो झील अपन बात करें किसी उथली और गर्म हॉट हो जाएगी। क्लियर, क्योंकि माइक्रोबियल जो एक्शन और धीरे धीरे मलबा बढ़ता गया तो हो सकता है कि वो नेचुरल एजिंग के थ्रू फिर वो एक दिन टेरेस्ट्रियल रीजन में चेंज हो जाए। लेकिन थाउजेंड ईयर प्रोसेस होगी, इसको आप कहते हो यूट्रोफिकेशन। लेकिन आजकल आप जानते हो कि पोल्यूशन बहुत फास्ट इंक्रीज हो रहा है तो उसको आप कहोगे एसेलरेटेड यूट्रोफिकेशन। क्लियर। तो यूट्रोफिकेशन क्या है, न्यूट्रिएंट, झील में धीरे धीरे न्यूट्रिएंट इंक्रीमेंट होता है आपका, न्यूट्रिएंट एनरिचमेंट, पोषक समृद्धि आपकी होती है। सैनिटरी लैंडफिल क्या होते हैं, सैनिटरी लैंडफिल वेस्ट का डिस्पोजल, सॉलिड वेस्ट का जो डिस्पोजल होते हैं, जो आप जानते हो कि म्युनिसिपालिटी यानी जो नगर पालिकाएं आपकी रखती हैं, तो आप समझ रहे हैं कि वेस्ट डिस्पोजल। और आप जानते हो स्नो ब्लाइंड है तो स्नो ब्लाइंड यूवीबी रेस्पॉन्सिबल होता है। और झूम कल्टीवेशन जो डिफोरेस्टेशन में हेल्प कर रही है कि काटो और जलाओ, स्लैश एंड बर्न, यानी आप जानते हो कि जो ट्राइब्स होती है, जो आदिवासी लोग होते हैं, वो आगे से आगे नए एग्रीकल्चर लैंड के लिए वनों को काटते हैं और जलाते हैं, फिर कई दिनों तक एग्रीकल्चर फिर आगे बढ़ जाते हैं। क्लियर। तो ये यहाँ पर इस प्रकार से आपका होगा। तो ए, ए में आपका आंसर है थर्ड, ए में थर्ड का ऑप्शन फर्स्ट ही है, ए में थर्ड हो गया, बी में, बी में फोर, बी में फोर हो गया, सी में, सी में फर्स्ट, फर्स्ट हो गया और डी में second. According to answer will be first. Clear. Next question number 88, which of, which of these following method is most suitable for disposal of nuclear waste? निम्न में से कौन सी विधि नाभिकीय अपशिष्टों के निपटान के सबसे अधिक उपयुक्त होगी? तो अपशिष्ट को गहरे महासागर नीचे चट्टान में डाल देना, bury the waste within rocks deep below the earth surface, अपशिष्ट पृथ्वी सतह से नीचे गहरी चट्टान दबा देना। बस आंसर आपका इसका क्या होगा, सेकंड ही होगा। क्लियर। तो आप समझ रहे हो बेटा कि वैसे तो फिर भी वो रेडिएशन रिलीज करते हैं, लेकिन यही उसका है। फिर आप कहते हैं next question number 89, which of the following protocols did aim to reducing emission of chlorofluorocarbon atmosphere? कौन से प्रोटोकॉल में वायुमंडल क्लोरोफ्लोरोकार्बन, आप जानते हो कि ओजोन के अपक्षय से रिलेटेड है, ओजोन डिप्लीशन से रिलेटेड है, तो आप समझ रहे हैं कि भाई वो आपका था मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। 1987 में क्या था? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन इमिशन को कम करने के ताकि ओजोन का डिप्लीशन नहीं हो। और क्योटो प्रोटोकॉल था वो तो जापान में CO2 green house gases को कम करने के लिए। क्लियर? तो ये आपका होगा Montreal protocol. Clear? Next, which of the following pair of gases is mainly responsible green house effect? निम्न में गैसों का कौन सा युग्म ग्रीन हाउस के लिए रेस्पॉन्सिबल होगा? तो भाई आप भी समझ सकते हैं कि भाई जो ग्रीन हाउस गैसों में मैंने आपको भी बताया था कि 60% सबसे मेन गैस होती है 60% CO2, then second आपकी होती है मीथेन, सबसे मेजर ये दो ही है, ट्वेंटी परसेंट मीथेन होता है, सी एफ सी होता है आपका फोर्टीन परसेंट और एन टू आपका होता है सिक्स परसेंट। और इसके साथ में अपन बात करें कुछ अमाउंट में आप समझ रहे हैं कि जो सल्फर डाइऑक्साइड ये भी आपके होते हैं। तो यहाँ तो आपसे पूछा है कि मुख्य रूप से कौन उत्तरदायी है, तो मुख्य रूप से कौन है? सी ओ टू और C H four, carbon dioxide and methane. Clear है? ये आपका 90 क्वेश्चन का आंसर होगा। Then 91, due to increase airborne allergic and pollutant, many people in urban areas are suffering from respiratory disorder causing wheezing due to वायु द्वारा उत्पन्न एलर्जन प्रदूषकों के कारण नगरीय स्थान में काफी व्यक्ति श्वसन विकार जो गरगराहट उत्पन्न करते हैं, पीड़ित हैं। क्यों भाई? तो आप समझ पा रहे हैं बेटा जी कि proliferation of fibrous tissue and damage of the alveolar walls, ऐसा नहीं है। Reduction in the secretion of surfactant by pneumocytes, ऐसा भी नहीं है। और begin growth on mucus lining of nasal cavity, नासिका गुहा में श्लेष्मा स्तर की मामूली वृद्धि, ऐसा भी नहीं है। Inflammation of bronchi and bronchioles, श्वसनी व श्वसनिकाओं का इन्फ्लेमेशन, ये सही है। तो आंसर होगा फोर्थ। क्लियर? नेक्स्ट, तो आप समझ रहे हैं स्टूडेंट्स कि ऐसा Ecology का पूरा आपका Solution हो गया। और बेटा जी Ecology में जो इकोसिस्टम के अंदर फूड वेब है, फूड पिरामिड है, तो वहां अपराइट पिरामिड क्या है, पिरामिड ऑफ नंबर का क्या पिरामिड है, पिरामिड ऑफ बायोमास का क्या है, पिरामिड ऑफ एनर्जी क्या है, और कैसे वो पूरा आपका कहाँ कहाँ आप जानते हैं कि स्पिंडल पिरामिड आपके आएंगे। और हम भी हम एनसेट एग्जाम्पल के थ्रू और भी आगे हम आपको वीडियोज में बताएंगे। तो आप इसको बहुत अच्छे से सोल्व करें। Ecology फर्स्ट और सेकंड बहुत स्कोरिंग टॉपिक है Ecology. एनसीईआरटी चारों चैप्टर फुल एनसीईआरटी से पढ़ दें, और लास्ट के दो चैप्टर जो अपन हल्के में ले लेते हैं, biodiversity conservation and environment issue. आप यहाँ देख रहे हैं कि पर ईयर छह से सात क्वेश्चन जो छोटे चैप्टर, लेकिन एनसीईआरटी से बाहर एक पॉइंट भी नहीं आता है। तो आप इनको Best करें, अच्छा करें। Thank you very much. और आप इन वीडियोज को अधिक से अधिक शेयर करें, लाइक करें, लोगों की हेल्प करें, और आप हमको thanks कहें। फिर भी हम आपके लिए और सेवा में हम तत्पर रहेंगे ताकि हमारा कॉन्फिडेंस इंक्रीज हो। Thank you very much.